दोस्तों World cup 2023 का चौथा मुकाबला साउथ अफ्रीका बनाम श्रीलंका के बीच खेला गया, जहां साउथ अफ्रीका की शानदार जीत के बाद बदल गया World cup 2023 का पूरा points table. बताएंगे वर्ल्ड कप से जुड़ी सारी जानकारी, तो जुड़े रहे वीडियो के एंड तक। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, जिससे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वहीं दोस्तों यह मुकाबला अरुण जेटली स्टेडियम में खेला गया, जहाँ श्रीलंका ने टॉस जीतकर बॉलिंग करना चुना। बैटिंग करने आई साउथ अफ्रीका की ओर से क्विंटन डी कॉक ने शानदार शुरुआत करते हुए मात्र 84 गेंदों पर 100 रन की पारी खेली और इसके चलते उन्होंने 12 चौके और 3 छक्के भी लगाए। वहीं कप्तान टेम्बा बावुमा भी 8 रन बनाकर आउट हो गए। वहीं तीसरे नंबर पर आए रासी वेंडर डूसेन ने 110 बॉलों में शतकीय पारी खेली और इसके चलते उन्होंने 108 रन बनाए और 13 चौके और 2 छक्के भी लगाए। वहीं चौथा नंबर पर आए एडन मार्करम ने भी 106 रन की शतकीय पारी खेली और उन्होंने एक रिकॉर्ड भी बनाया, सबसे तेज शतक भी लगाया। पांचवें नंबर पर हेनरिच क्लासन 32 रन बनाकर आउट हो गए और छठे नंबर पर डेविड मिलन ने 39 रन भी जोड़े। इसके चलते साउथ अफ्रीका 5 विकेट खोकर 50 ओवरों में 428 रन का विशाल स्कोर रख दिया। वहीं श्रीलंका की ओर से सबसे ज़्यादा विकेट मधुसनाका ने 2 निकाले और पथिराना, बलिलागा और रजिता ने एक एक विकेट निकाले। वहीं बैटिंग करने आए श्रीलंका की ओर से पथुम निशंका काफ़ी जल्दी आउट हो गए मार्को एंसन के हाथों और कुशल परेरा भी 7 रन बनाकर आउट हो गए। वहीं तीसरे नंबर पर कुशल मेंडिस ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए 42 गेंदों पर 76 रन की पारी खेली और इसके चलते उन्होंने 8 छक्के भी लगाए। वहीं असलंका ने भी 89 रन की पारी खेली और कप्तान सानाका ने भी 68 रन जोड़े, लेकिन श्रीलंका की टीम मात्र 44.5 ओवरों में ऑल आउट हो गई और इसके चलते उन्होंने मात्र 326 रन ही बना पाई और साउथ अफ्रीका इस मैच को 102 रन के बड़े अंतराल से जीत गई। तो आइए दोस्तों बात करते हैं साउथ अफ्रीका की शानदार जीत के बाद क्या है World cup 2023 का पूरा points table. वहीं पहले नंबर पर न्यूजीलैंड की टीम ने एक मुकाबला खेलकर एक में जीत हासिल की और +2.149 की शानदार नेट रन रेट के साथ 2 पॉइंट अर्जित किए। वहीं दूसरे नंबर पर साउथ अफ्रीका की टीम ने एक मुकाबला खेलकर एक में जीत हासिल की और +2.40 की शानदार नेट रन रेट के साथ 2 पॉइंट अर्जित किए। वहीं तीसरे नंबर पर पाकिस्तान की टीम ने एक मुकाबला खेलकर एक में जीत हासिल की है और +1.620 की शानदार नेट रन रेट के साथ 2 पॉइंट अर्जित किए। चौथे नंबर पर बांग्लादेश की टीम ने एक मुकाबला खेलकर एक में जीत हासिल की और 2 पॉइंट अर्जित किए हैं। वहीं सातवें नंबर पर अफगानिस्तान की टीम ने एक मुकाबला खेलकर एक में हार हासिल की और माइनस नेट रन रेट के साथ 0 पॉइंट अर्जित किए। वहीं आठवें नंबर पर नीदरलैंड की टीम ने एक मुकाबला खेलकर एक में हार हासिल की है और माइनस नेट रन रेट के साथ 0 पॉइंट अर्जित किए। वहीं नौवें नंबर पर श्रीलंका की टीम ने एक मुकाबला खेलकर एक में हार हासिल की और माइनस नेट रन रेट के साथ 0 पॉइंट अर्जित किए। वहीं 10वें नंबर पर इंग्लैंड की टीम ने एक मुकाबला खेलकर एक में हार हासिल की और माइनस नेट रन रेट के साथ 0 पॉइंट अर्जित किए हैं। वहीं दोस्तों ऑस्ट्रेलिया बनाम इंडिया का मैच है तो उनके भी points table में कुछ अंक दिखाई देंगे। दोस्तों आपको क्या लगता है इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के मुकाबले में कौन सी टीम जीतेगी? कमेंट करके अपनी राय जरूर दें।